पर हर में दान पतेर बंदियां हर में दान पतेर एक कस्ट नड़ी लो तेने स्टेंड पर गोठो क्लेंपनी मदद तेने स्थीर करी दो हवे तेमा दस है मेर मन्द हाइड्रोक्लोरिक एसिड अथ्वा तो सल्फ्यूरिक एसिड हूँ मेरो बे माती कोई पन एक एसिड उमेरी सको हवे तेमा दानादर जिंक उमेरो अने जो जिंकनी सपाटी पर सुथाई छे तमने जिंकनी सपाटी पर हाइड्रोजन वायूना परपोटा उत्पन थता देखा से हवे आकरोतीमा दर्शाय प्रमने विमोचन नडी लगाडी दो अने हाइड्रोजन वायूने काचना पात्रमा लाइडो काचना पात्रमा साबूनो द्रावन भरो निकरता वायू पासे मीन बत्ती लई जाओ वायू पप साउन साथे सडगी उडशे आउत्पन थतो वायू हाइड्रोजन वायू नमस्कार, दोस्तो, दोरंदस, विग्णान, प्रक्रनबे, एसिल्ड, बेज, अनेक सार मित्रो, एसिल्ड अने बेज नी, परखनी केटलिक का सोटियो अने, सुचको इसे प्रात्मिक माहीती मेलविया पाद मित्रो, अवे जही आपड़े आगड मित्रो, आशारू थता पहला, आपेलो वीडियो तमें जरा द्यान्थी जोयो हसे ठीक चें दोस्तो, सुकी दू छे या नवा मुद्डामा एसिल्ड ने बेज, धात्यो साथे केवी रिते प्रक्रिया करे छे मित्रो, प्रवरुत्ती 2.3 दोस्तो, आकरूती 2.1 मां दर्सावया प्रमाने सुकारवानू छे तो कि मित्रो एक कश्णड़ी माा साधनो गोठवीया बाद एक कश्णड़ी मां आशरे पाँच आमेल मन्द सल्फिरीक ऐसीड लई तेमा थोड़ाक दानादर जिंख नाको मन्द सल्फिॉरीक ऐसीड नी जग्या है मन्द हाइड्रोक्लोरिक एसिर लए तोपन चाले दानादार जिंकनी सपाटी पर तम नेसु देखाई छे मित्रो तमें प्रयोग मां जोयू हसे दानादार जिंकनी सपाटी पर हाइड्रोजन वायूना परपोटा जोवा मड़े छे ठीक छे दोस्तो चाल उत्पन थत्दा वायूने साबूना द्रावन माथी पसार करो साबूना द्रावन माँ परपोटा सा माटे उद्भवे छे मित्रो दानादार जिंकना टुकडा H2SO4 साथे प्रक्रिया करी हाइड्रोजन वायू उत्पन करे छे जने साबुना द्रावन मा थी पसार करता परपोटा बने शे। ठीक छे दोस्तों? साबुना द्रावन मा परपोटा सामाटे उद्भवे शे। जोयू? चलवे सु करो, वायू थी भरेला परपोटा नचीक सडकती मिनबत्ती लई चाओ। तमे सु अउलोकन करी। सु अउलोकन जोहामल से मित्रों। सडकती मिनबत्तीने हाइड्रोजन वायूनी नजीक लई जत हाइड्रोजन वायू धड़ाका साथे सडगी उठेश। अने पप एव अवाज आवेश। बिजा अन्य असिड जेवाके SCL हाइड्रोक्लोरिक असिड, HNO3 नाइट्रिक असिड, CS3CHH, SCTक असिड साथे आप प्रवरुत्तीनु पुन्रावर्तन करू। प्रत्यक सितिमा तमारा अउलोकन समान चेके जुदा-जुदा, तेत अपासो, मित्रो, जिंक दातु, हाइड्रोक्लोरिक असिड साथे, सलफ्यूरिक असिड जेवीच प्रक्रिया आपे छे, परन्तु, नाइट्रिक असिड साथे, हाइड्रोजन वायू मुक्त थतो नथी असिडिक असिड साथे, पन्तु, हाइड्रोजन वायू मुक्त थतो नथी ठीक छे दोस्तो नोदो ुपरुक्क्रक्रियाओमा धातु, एसिड माती हाइड्रोजन नू विस्था पन। हाइड्रोजन वायू सरुपे करे छे धातु एसीड साथे जोडाईने संयों जन बनावे छे जन एक सार कहे छे आकी सामा कयोक सार बने छे जड़ेने सोफोर जिंक सलफेट आम धातु नी एसीड साथे नी प्रक्रियानों सारांस आ प्रकारे होई सके एसिड वत्ता धातु वच्चे प्रक्रिया थाईने सु बने चेक सार वत्ता हाइड्रोजन वाईग। ओके दोस्तु, तमे जे प्रक्रियानु अउलोकन करियु छे, तेना समीकरन तमे लखी सक्षो, हामीत्रो सु थाई, जेड एन सोलिर, प्लस, एजटु एस ओफोर एक्वियास, गिवज, जेड एस ओफोर एक्वियास, प्लस एजटु ग्यास, ओके दोस्तु, चलो मीत्रो, एक कश्णडीमा दानादार जिंक, धातु ना थोड़ा टुपलालो, प्रवरुत्ती बे पोईंट चार, तेमा 2 ml, sodium hydroxide, NaOH, बेजु मेरू, अगाव आपने धातुनी एसिड साथे नी प्रक्रिया चुई, हवे धातुनी बेज साथे नी प्रक्रिया चुई, कश्णडीनी सामगरीने थोड़ी गरम करू, बाकीना सोपाने त्लेके पगला, प्रवरुत्ती 2.3 प्रामाने, ठेके उप्पन नी प्रवरुत्ती प्रामाने, पुन्डावर्तन, खरोने तमारा अवलोकन नोंधू, सुजोवा मलसे मित्रो, जिंकना टुकडानी सोडियम हाइड्रोकसाड साथे नी प्रक्रिया थी हाइड्रोजन वाई उत्पन न थाई शे, ठीक चे मित्रो, चालो दोस्तो, आप प्रक्रियाने नीचे प्रमाने पन लखी सकाई, 2 NaOH, सोडियम हाइड्रोकसाड, प्लस ZN सोलिड, गिवज, Na2, ZN O2, सोडियम जिंकेट, प्लस H2, हाइड्रोजन गेस, ठीक चे दोस्तो, तमें फरीथी जोसो के प्रक्रियामा हाइड्रोजन वाई उद्भवे छे, जो के आभी प्रक्रियाओ, बद्धी धातो, साथे सक्किय बन्ती न थी, ओके मित्रो, चाले दोस्तो, आने पच्छी नी आकरूती नी, एटले के, आकरूती बे पॉइंट एक नी, जरा प्रक्राक्टीस करी ले जो, ओके, एक कस्णडी मां, खावानों सोडा, लेके सोडियाम बाई कार्बोनेट तो, जहनु सुत्र छे, एनेस सियो थ्री, अंदर उपर थी उमेरों मंद हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तमें जोई सक्सों मित्रों, खुब उबरा आउता जोवाम मले छे, देखाजे दोस्तो, आउब उबरा सेना छे, तो क्या बन्ने वच्चे प्रक्रिया थवा थी कार्बन डाउक्सेड वायू उत्पन थाई छे, अने आजे तमें उबरा जोई सको छो, एक कार्बन डाउक्सेड वायू ना छे, मतलब सोडियम बाई कार्बोनेट, नी, मंद हाइड्रोक्लोरिक एसिड कार्बन डाउक्सेड वायू तेव प्रांत, सूत पन थाई छे, एने सीएल मीठू, अचेल्ले जे वदे छे ते एने सीएल मीठानू द्रावन छे, ओके दोस्तो, प्रक्रिया प्रमाने थाई छे गौन दोस्तो, हवे जोईं, धातु कार्बोनेट, अने, धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट, डातु कार्बोनेट एटले Сीओ थ्री, अने, धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट एटले cash c 3 એસીડ સાથે કેવી પ્રક્રીયા કરે છે ઠીક છે મીત્રો જાલો ત્યારે આપણેની જોયે પ્રવીતી મીત્રો આક્રુતીને જારા ધ્યાન્થી છો દોસ્તો આક્રુતીને જારા ધ્યાન્થી છો સુકરવાનુ છે દોસ્તો એક કશ્ણડી લો લીધે લીદે લી છે આ કશ્ણડીમાં 0.5 ગ્રામ સોડ્યમ કાર્બોનેટ નેટુ સી ઓથ્વ કે દોસ્તો તમે સુ ઓલોકણ કર્યમ જોવામલ સે મિત્રો તોકે કાર્બં ડાકશડ વાયુ ઉતપણ નથાઈ છે દોસ્તો ઉપરક પ્રવરુતી માટે સામાન્ય રાસાયનીક સમીકરાન આપી શકાયુ થીક છે દોસ્તો ચલો આકરોતી મુજબ ઉતપણ થતા કાર્બન ડાકશાડ વાયુને કેલ્સિયમ હઈડ્રોકશાડ ના કાર્બન ડાક્સાડ ની પરક્કશોતી કાર્બન ડાક્સાડ ની પરક્કશોટી છે આપણે પ્રથમ ચેપ્ટર માં દોવાનો સોડા પરક્ર્યા થઈને સૂ બને છે મીત્રો ટુ એને અને ટુ સીએલ બેગા થઈને બને ટુ એને સીએલ પ સાથે પ્રક્રી આથઈ સૂ ઉત્પં ધાઈ છે ને સીએલ સોડ્યમ ક્લોરાઈડ પાની પાની પાની બરાબચે મીત્ર બરાબચે મીત્રો ઉત્ભવતા કાર્બન ડાક્સાઇડ વાઈં ને ચુનાના પાની માથી પસાર કરતાય ચુનાનુ પાની ફોડેલો ચુનો અથવા ચુનાનુ નીતર્યું પાની એનું સુત્ર સુછે સીએ ઓએજ ટવાઇસ એકીએસ મીત્રા પ્રયો આપણે પ્રથમ ચેપર માં જોઈ લોચ છે એમતી કારબન ડાઉકસાડ વાયુ પસાર કરતા સું ઉત્પં થાઈ છે CaCO3 કારબનેટ પલોસ H2O એટ લેકે પાણી બોલો દોસતો બરાબર છે વધુ પ્રમાણ માં કારબન ડાઉકસાડ વાયુ પસાર કરતા નીચે દરસાવ્ય મુજબની પ્રક્રિયાથ થે ઉતપં થઈલો કારબનેટ પ્લસ સીઓટુ કારબન ડાઉકસાડ વધુ પાની પસાર કરતા એજ ટુઓ સુથ હશે મીત્ર તો કે કારબનેટ એમાથી બણી જસે કારબનેટ કારબનેટ પાની માં દ્રાવીય છે માટે અને આરાસ્પાન એ કેલ્સ્યમ કારબનેટ ના વિવિદ રુપીશ તમામ ધાતુ કારબનેટ અને હઈડોજન કારબનેટ એસ સુલખાય ધાતુ કારબનેટ અથવા ધાતુ હઈડોજન કારબનેટ વત્તા એસે પત્ચે પ્રકરીયા થઈને સું બને જેક સાર બત્તા કારબન ડાઉકસાડ બતા પાણી છીચે મીત્રો આવરસે પ્રકરીયાઓ ખાસ મોડે કરલે છો લેનાડા હેક સાાલે અનાાકરા હાળાંાિંાંડાડ્ંાા કરાંાામ ચાામાાાાાાંાાા'હાાાાાાા झाल झाल